हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब channel electrical hub में। यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारे पास माइक्रोटेक का ई बी सात सौ जो मॉडल होता है, उसके जो बैक में इंडिकेशन होते हैं, हम उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं जो इसकी सेटिंग होती है, ये इस सेटिंग के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे कि ये क्या-क्या होती है, हमने इस सेटिंग को कहाँ पे को रखना चाहिए, वो सब हम देखेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेनली आपको दो सेटिंग देखने को मिल रही है। एक है यहाँ पे इनपुट वोल्टेज और दूसरा है चार्जिंग वोल्टेज। तो इन दोनों का बहुत बड़ा महत्व है इस इन्वर्टर में। अगर आपने इसको सही तरीके से रखा तो जो इन्वर्टर की लाइफ है, बैटरी की लाइफ है, वो क्या होगी, बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अगर आपने गलत तरीके से रखा उसमें इन्वर्टर भी ख़राब होने की चांसेस हैं और साथ में बैटरी भी ख़राब होने के चांसेस बनते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। पूरा मैं इसमें बताऊंगा कि इसका हमारा क्या काम है, इसका क्या काम है, किसको हम कहाँ पर रख सकते हैं। दोस्तों अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को subscribe कर लेना, वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर लेना। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं इनपुट वोल्टेज। इनपुट वोल्टेज में आपको यहाँ पे एक नैरो दिखेगा और ये आपका एस टी डी यानी स्टैंडर्ड। तो जो इनपुट वोल्टेज है हम उसको स्टैंडर्ड में रखें या नैरो में रखें। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो इनपुट वोल्टेज होता है, अगर आप इसको स्टैंडर्ड में रखेंगे, जो यहाँ पे स्टैंडर्ड होता है, तो अगर आपके यहाँ का वोल्टेज 90 वोल्ट से 30 वोल्ट में आता है, 90 वोल्ट से 30 वोल्ट आता है, यानी अगर लो हो जाता है कभी वो वोल्टेज वो 90 तक है और कभी अगर हाई हो जाता है तो 300 तक है, तो आप इसको स्टैंडर्ड पर रख सकते हैं। और अगर वोल्टेज लो पे आपका 180 आता है और हाई 260 चला जाता है, तो इस केस में आप नैरो रखें। तो होगा क्या, जैसे आपने इसको अगर नैरो में सेलेक्ट, यहाँ पे देख सकते हैं स्विच है हमारा ऊपर नीचे करने के लिए, अगर आपने नैरो में रखा हुआ है, नैरो में जब आप रखेंगे मिनिमम है इसका 180, जैसे ही ये 180 वोल्टेज इसको इनपुट मिलेंगे तो ये 180 तक तो ठीक चलेगा, उसके बाद वोल्टेज ड्रॉप होंगे तो ये ऑटोमेटिक UPS मोड में आ जाएगा। अगर 180 से कम वोल्टेज इसे जैसे ही मिलेंगे तो ये UPS मोड में आ जाएगा और 260 से ज़्यादा वोल्टेज मिलेंगे तो भी ये UPS मोड में आ जाएगा, उसके बाद चार्जिंग बंद कर देगा। और स्टैंडर्ड में क्या होगा, अगर मिनिमम 90 वोल्ट भी आ जाए आपके तब भी ये चार्ज करेगा।
और मैक्सिमम 300 वोल्टेज भी चले जाएंगे तब भी ये चार्ज करेगा। तो इसको क्या कर सकते हैं आप, जिस तरीके से आपके यहाँ वोल्टेज ड्रॉप होते हैं उस तरीके से रखें। अगर आपके यहाँ वोल्टेज डाउन होते होते 90 तक चले जाते हैं तो आप इसको स्टैंडर्ड में रख सकते हैं। और वोल्टेज बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होते हैं, जैसे 300 चले जाते हैं कभी हाई कभी नब्बे नब्बे आ जाते हैं, तो आप स्टैंडर्ड में रखें। और आपके यहाँ वोल्टेज ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं होता है, 180 से भी नीचे नहीं गिरता है और 250 से भी ऊपर नहीं जाता है, 260, तो आप इसको नैरो पर रख सकते हैं। तो मैं एक बार फिर से बता दूं, जो स्टैंडर्ड होता, होता है वो हमारा 90 वोल्ट मिनिमम, 300 वोल्टेज मैक्सिमम होता है। और जो नैरो होगा 180 वोल्टेज मिनिमम और मैक्सिमम 260 वोल्ट होगा। अगर इससे अप डाउन होता है तो ये ऑटोमेटिकली UPS मोड में चला जाएगा। अब हम आते हैं चार्जिंग। यहाँ पे इसका बहुत ज़्यादा रोल है बैटरी के ख़राब होने पर। अगर आपने इसको सही ढंग से रखा हुआ है तो आपकी बैटरी चलेगी, नहीं तो बैटरी बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी और इस पर भी आपका ओवरलोड का असर पड़ेगा। तो चार्जिंग भी आपको यहाँ पे देख सकते हैं, स्टैंडर्ड और हाई दो तरीके की यहाँ पे चार्जिंग आपको दी हुई है। तो होता क्या है, अगर आपकी बैटरी क्या होता है आपकी एम्पियर के हिसाब से आती है, 100 एम्पियर, 150 एम्पियर, 160 एम्पियर, 180, 220 एम्पियर, इस तरीके से आपकी बैटरी आती है। तो इसमें है क्या, जो स्टैंडर्ड है ये नॉर्मल चार्जिंग है, इसको नॉर्मल चार्जिंग कह सकते हैं, इसको हाई चार्जिंग कह सकते हैं। जब आपकी बैटरी की चार्जिंग यानी बैटरी के एम्पियर 100 एम्पियर या उससे कम अगर आपकी बैटरी है एम्पियर में 80, 60 उससे भी कम, तो आप उसको स्टैंडर्ड में रख सकते हैं। स्टैंडर्ड में क्या होता है दोस्तों, ये साढ़े तेरह वोल्ट के करीब को बैटरी को फुल चार्ज करके ले जाता है। तो छोटी बैटरी है 100 वोल्ट या उससे कम, तो आप उसको स्टैंडर्ड में रख सकते हैं। साढ़े तेरह वोल्ट पे ये कट कर देगा बैटरी को फुल करके। और अगर आपकी बैटरी 100 वोल्ट से ऊपर है, डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, इतने तक, अगर 220 इतने तक भी अगर आपकी बैटरी है तो इसको आप हाई में ले जा सकते हैं। हाई में क्या करता है ये साढ़े चौदह वोल्टेज चार्ज करने के बाद इसको क्या करता है, कट कर देता है। अगर आपने छोटी बैटरी को हाई पे जोड़ दिया, ये छोटी बैटरी लगा रखी है 100 वोल्ट या उससे नीचे, 100 एम्पियर या उससे नीचे, और अगर उसको हाई पे लगा रखा है, इसको सिलेक्शन आपने ऊपर कर रखा है इस तरीके से, तो क्या होगा, बैटरी उसको साढ़े चौदह वोल्ट ले जाने की कोशिश करेगी, लेकिन बैटरी क्या है हमारी छोटी है, तो वो बैटरी क्या हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, फट सकती है, हीट हो जाएगी बहुत ज़्यादा। और अगर इसका उल्टा करेंगे, बड़ी बैटरी अगर आप, आप स्टैंडर्ड मोड में जोड़ देंगे जो 100 वोल्ट 100 एम्पियर से ज़्यादा होगी, उस केस में क्या होगा कि हमारी बैटरी साढ़े चौदह तक पहुंचने की क्षमता रखती है, लेकिन वो क्या करेगा, बहुत टाइम लगा देगा उसे चार्ज होने पर। जो लास्ट लास्ट चार्जिंग होती है उस पर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो देख सकते हैं 100 से नीचे की अगर बैटरी है आप उसको स्टैंडर्ड में रखें, और 100 एम्पियर से ज़्यादा अगर की बैटरी है तो उसको हाई में रखें। ये चार्जिंग वोल्टेज यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ये आपका साढ़े चौदह वोल्ट करीब के चार्ज करता है बैटरी को, ये आपका साढ़े तेरह करीब में चार्ज कर देगा।
तो इस तरीके से आप इन दोनों स्विचों का सिलेक्शन कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।